नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। UP ASI वालों का जिसका इंतज़ार था वो खत्म हुआ। ADMIT CARD आपका जो है उसका नोटिफिकेशन आ गया है कि आपका एग्ज़ाम डेट, काफ़ी बच्चे ये बोल रहे थे कि लेट हो रहा है, दस दिन पहले आयोग ने बोला था लेकिन अभी तक कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं मिली है, लेकिन आज इन्फॉर्मेशन आपका आ चुका है। एग्ज़ाम आपका चार और पाँच दिसंबर में ही है, कोई चेंजेस नहीं हुआ है एग्ज़ाम डेट में। सूचना आ गई है कि आपका एग्जाम सेंटर कहाँ पे पड़ा है, पूरी लिस्ट आ गई है जो तेरह सौ बयासी पेज की लिस्ट है, जिसमें आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर आप अपना सेंटर देख सकते हैं कि कहाँ पे आपका सेंटर पड़ा हुआ है। ADMIT CARD जो है वो आपका तीन दिन पहले, एग्जाम से तीन दिन पहले, मगर चार वाले को एक तारीख का ADMIT CARD डाउनलोड हो जाएगा जो चार को देंगे, और दो तारीख पाँच वाले को दो तारीख को ADMIT CARD डाउनलोड हो जाएगा। तो तीन दिन पहले, एग्जाम से तीन दिन पहले आपका ADMIT CARD जारी होगा। साथ ही साथ आयोग ने उसके बेसिस पर मॉक टेस्ट जो होगा, एएसआई के बेसिस पर मॉक टेस्ट जो है वो एक्टिवेट कर दिया है। आप वेबसाइट पर जाके यूपीपीआरपीबी के यूपीपीआरपीबी के वेबसाइट पर जाकर क्या कर सकते हैं, मॉक टेस्ट दे सकते हैं इसका, जो एएसआई के पैटर्न पर बेस्ड होगा। साथ ही साथ एक और सूचना है, आप देख लिए होंगे, कैलकुलेट भी कर लिए होंगे, तेरह सौ बयासी पेज का ही आपकी लिस्टिंग आई है बच्चों का। इसका मतलब कंपटीशन एकदम कम है। समझ लो कि कितने बच्चे हैं, ऑन अप्रॉक्स पैंसठ हजार सिर्फ स्टूडेंट फॉर्म भरे हैं। तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। दिमाग से सब उल्टे सीधे जो ख्याल आ रहे थे कि किसको पकड़ना है, पांच वालों को जिनका एग्जाम पड़ा है, अगर वो सोच रहे हैं कि मैं आरओ दूं या एएसआई दूं, तो आपका जिसमें बेटर परफॉर्मेंस हो सके, आपकी तैयारी जिसमें अच्छी है उसको जरूर पकड़िए। क्योंकि यहाँ पर देखिए पैंसठ हज़ार है, आरओ के लिए अगर आप भरे हैं तो आरओ में सिर्फ पचास सीट है। तो आपको अपना दिशा चुनना है और ये देखना है कि किसमें सिलेक्शन श्योर एंड सर्टेन है। तो ये आप जान लीजिए कि आप लोग अब एकदम हंड्रेड परसेंट डेडिकेटेड हो जाइए एएसआई के लिए, क्योंकि जॉब बहुत ही आसान है और एक ही महीना के अंदर उसकी टाइपिंग भी हो जाएगी, ये जान लेना एग्जाम होने के बाद। ठीक है, तो मिलते हैं फिर अगले सूचना के साथ। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।